नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल neeta vikram में आपका स्वागत है। मैं हूं आपकी दोस्त नीता। आप सब कैसे हैं दोस्तों? हमेशा की तरह माता रानी का सदैव जयकारा लगाइए। आप सभी के ईश गुरुदेव भगवान माता पिता सबको कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ। आज आप देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपके साथ अहोई अष्टमी की पूजा का वीडियो लेके आई हूँ। यहाँ मैं आपको बताऊँगी पूजा की किस किस सामग्री की आपको ज़रूरत होती है, पूजा का प्रसाद कैसे बनाना है और साथ ही साथ पूजा कैसे करनी है। सबसे पहले दोस्तों हम जानेंगे साल 2019 में पूजा की क्या तारीख है, किस शुभ मुहूर्त में आपको पूजन करना है। तो दोस्तों वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए, बाजू बनी घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए। निःशुल्क है, फ्री है दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करिए। इससे आपको मेरे सभी पूजा पाठ से संबंधित वीडियो की जानकारी मिलेगी और ज्योतिषीय सलाह, घरेलू उपचार, नुस्खे सब आपको यहाँ पे इस चैनल में देखने के लिए मिलेंगे। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, अपने प्यारे प्यारे कमेंट करके मुझे बताइएगा वीडियो आपको कैसा लग रहा है। तो हम झटपट वीडियो शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ साल 2019 की आपको किस तारीख को अहोई अष्टमी का व्रत रखना है। दोस्तों 21 अक्टूबर 2019 की तारीख को हम सभी अहोई अष्टमी का त्यौहार मनाएंगे। इस दिन पर हर माँ अपने बच्चों, अपनी संतान की रक्षा के लिए अहोई माता से प्रार्थना करती है और निर्जला उपवास रहती है। 21 अक्टूबर 2019 में आप सभी को निर्जला उपवास रखना है और शाम के समय पूजा का शुभ समय है पाँच बज के बयालीस मिनट से लेके छः बज के उनसठ मिनट तक का। इस समय पे आपको अहोई माता का पूजन करना है, तारों को अर्घ देना है। तारे का उदय का समय है छः बज के दस मिनट, तो जैसे ही तारे उदित हो जाएंगे आपको तारों को अर्घ देना है। तो ये पूजन आपको शाम के समय करना है। अब अहोई माता का पूजन कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगी। ये व्रत दोस्तों शुरू हो रहा है 21 अक्टूबर की सुबह छः बज के चवालीस मिनट पर और आप व्रत का पारण शाम के समय तारों की पूजा करने के बाद करेंगे। इसके अलावा इस तिथि की समाप्ति 22 अक्टूबर को पाँच बज के पच्चीस मिनट पर सुबह के समय होगी। तो ये तो थी तिथि संबंधी जानकारी कि इस साल आपको अहोई अष्टमी का व्रत कब करना है। अब दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी बहुत जो भी मुझे सामान मिल पाया है उससे मैंने तैयारी करी है। आपसे जिस तरह भी यथाशक्ति ये व्रत हो पाए आप वैसे व्रत करिए। पूजा में यदि दोस्तों कोई सामान कम रह जाएगा तो उसकी पूर्ति माता रानी के सामने आप अपनी क्षमा प्रार्थना करके कर सकती हैं। आपके भाव सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। पूजा में सामान से भी ज़्यादा भाव का महत्व होता है। तो दोस्तों मैं कोशिश करूंगी अपने कम्युनिटी टैब पर आपके साथ अहोई माता का कैलेंडर शेयर करने की। इसके अलावा उनकी कथा भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी, पर आप सिर्फ भक्ति भाव के साथ, यदि आपके पास कोई सामान नहीं है, अहोई माता का ध्यान करिए। एक यहाँ पे दीवा या फिर एक दिया जलाइए और पूजन करिए। इसी तरह से आप माता रानी की पूजा भी कर सकती हैं। आपको करवा मिल जाए, न भी मिले तो आप लोटे का प्रयोग कर लें। जो भी चीज़ें आपको मिल पाए आप उनसे पूजन करें।
तो दोस्तों अब हम पूजन शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले सभी चीज़ों पे थोड़ा सा फूल से पानी छिड़क के सभी को यहाँ पे आप शुद्ध कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे कुशा का प्रयोग कर रही हूँ, बहुत सारे लोगों को कुशा नहीं मिलती है, आप पानी को या तो चम्मच से छिड़क दीजिए, हाथ से छिड़क दीजिए और शुद्ध कर दीजिए। जब सभी देवी देवता शुद्ध हो जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अनाज पे गौरी गणेश की स्थापना करी है। ये पूजा की सुपारी से हमने गणेश बनाए हैं और ये गोबर की गौर है। अगर आपको गोबर की गौर नहीं मिलती है तो इसकी जगह आप एक सिक्का रख लीजिए, उनको भी हम गौर ही बोलते हैं। इनको सबको दोस्तों हमने शुद्ध कर लिया है। अब सबसे पहले हम दीपक प्रज्वलित कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे दीपक और धूप मैंने दोनों प्रज्वलित कर लिए हैं। अहोई माता का ध्यान करिए। हे अहोई माता, हमारे बच्चों के सभी संकटों का नाश करें, माँ हमारी पूजा में पधारें और पूजा को ग्रहण करें। इसके बाद सभी देवी देवताओं को स्नान करें, करा दें। अलग-अलग स्नान कराने से ज़्यादा मैं एक साथ ही सबको स्नान करा रही हूँ। और फिर इसके बाद हम तिलक कर देते हैं। गौरी गणेश का सबका तिलक कर दीजिए, अहोई माता का भी तिलक कर दीजिए। अहोई माता की जो फ़ोटो है वहाँ पे आप देखेंगे उनके आठ कोष्टक में यहाँ पे बच्चे बने हैं। इन सब का पूजन आपको करना चाहिए। यदि आपने एपन बनाया है तो एपन से भी पूजा करी जाती है। ये एपन होता है, इसमें आटा और हल्दी मिलाकर पानी मिलाया जाता है और इससे पूजा करी जाती है। तो हम इससे भी पूजा करते हैं। सभी चीज़ों का पूजन कर दीजिए और इस तरह से अच्छे से सब पे चावल तिलक सब चढ़ा दीजिए। यहाँ पे आपको लक्ष्मी गणेश सब दिखेंगे, सबका पूजन कर लीजिए और इनका ध्यान करिए। और यहाँ पर अब हम जो भी आ, हमारे पास क्या कहते हैं प्रसाद है, प्रसाद रखते हैं। तो दोस्तों जिस तरह से मैंने बताया था करवा चौथ की पूजा में चार पूड़ी और चार पुए का प्रसाद होता है। अहोई अष्टमी की पूजा में ये जो पूड़ी और पुए हैं ये मैं आपको जल्दी से बनाना बता देती हूँ। तो
चलिए जल्दी से गुलगुले और पूड़ी बनाना सीख लेते हैं। यहाँ पे तीन से चार चम्मच आटा लीजिए, उसमें अप्रॉक्स थ्री चम्मच आप शक्कर डाल दीजिए और पानी मिलाकर इसका एकदम देखिएगा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का आपको पेस्ट बनाना है। तेल गरम करके और उसमें इन पुओं को डालना है। मैंने शुरू में चम्मच से डाला पर मुझसे डालते नहीं बना, इसलिए मैं हाथ से जल्दी से आपको डाल के दिखा रही हूँ। ये पुए फूल जाते हैं, फ्लफ़ी होते हैं और सॉफ्ट होते हैं। ये पुए बन गए हैं। अब हम पूड़ी बना लेते हैं। आटे में थोड़ा सा बेसन, नमक, अजवाइन और इसके अलावा हल्दी, लाल मिर्ची डाल दीजिए थोड़ा सा। और ये एकदम नमकीन पूड़ी जो होती है वैसा पूड़ी का टेक्सचर होता है। ये पूड़ी इस तरह से बना देते हैं। मैं छोटी छोटी पूड़ियाँ बना रही हूँ, इन्हें भी तल के निकाल लेते हैं। ये हो गया हमारा अहोई का प्रसाद।
देवी देवताओं को तिलक करने के बाद आठ पुए और आठ पूड़ी का प्रसाद रखा जाता है। ये देखिए, ये पुए हैं और ये पूड़ियाँ हैं। इनका प्रसाद हम करवों के ऊपर रखते हैं। ये जो हमारा करवा है और हम अहोई माता को पूजते हैं। इस करवे के अंदर दोस्तों पानी भरा हुआ है, थोड़े से चावल डले हुए हैं और यहाँ पे ये आठ सीके लगाई हुई हैं। ये अहोई माता का प्रसाद है और यही प्रसाद हम यहाँ कलश के ऊपर भी रखते हैं। ये पुए हैं, ये इस तरह से प्रसाद रखते हैं। दोस्तों सेही के बच्चों के लिए यहाँ पर दूध और चावल का प्रसाद रखा जाता है। ये सेही के बच्चों के लिए रखा जाता है। और इसी तरह सभी देवी देवताओं के लिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पर जो फल वगैरह है उनका प्रसाद रखा है। और सभी यहाँ पे मैं देवी जी पे, अहोई माता पे ये फूल चढ़ा रही हूँ। इस तरह से यहाँ पे पूजन करा जाता है। उसके बाद अहोई अष्टमी की व्रत की कथा सुनी जाती है। दोस्तों ये स्याऊ है, ये एक तरह की लॉकेट होता है, ये मार्केट में मिलता है। इसे हम धागे में डालकर इस दिन पर पूजा करने के बाद बहुत सारी जगह पहना जाता है और फिर जब दिवाली का दिन आ जाता है तब इसको उतार कर इसका गुड़ से और टीके से पूजन करके इसको उतार के रख दिया जाता है। ये स्याहू जब भी आपके यहाँ नई संतान पैदा होगी तब आपको पहनना होता है, या जब संतान की शादी होती है तब इसमें एक एक मोती नया जुड़ता जाता है। कई लोग तो इसमें हर साल नया मोती डलवाते हैं, तो ये आपकी श्रद्धा के ऊपर है। और कई जगह ये स्याहू पहना भी नहीं जाता है, ये आप लोग जिस तरह से मनाना चाहें वैसे कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों अपनी सासू माँ या अपने घर के बड़े बुज़ुर्गों के लिए ये आपको कुछ प्रसाद रखना या पूजा का सामान रखना चाहिए। इसमें भी दोस्तों जो पुए होते हैं, मीठे पुए, ये रखने चाहिए, रुपए भी रखने चाहिए। इस तरह से ये सामान आपको रखना चाहिए पूजा में। और उसके बाद जब पूजा हो जाए तो आप अपनी सास को दे सकते हैं। इसमें मैंने सुहाग का सामान, बिंदी, लिपस्टिक, चूड़ी और इस तरह का सामान रखा हुआ है और मैंने रुमाल रखा है। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा साड़ी, ब्लाउज़ और इतना सब अगर नहीं भी कर पा रहे हैं तो आप एक रुमाल के साथ सुहाग का सामान रख सकते हैं। अब आपने जो आपकी बेसिक पूजा थी वो कर ली है। उसके बाद हमें यहाँ पे कथा सुननी होती है। तो अहोई अष्टमी की दो कथा हैं, मैं अब आपको कथा सुना देती हूँ। वो हाथ में इस तरह से सात अनाज के गेहूं के दाने लेकर इस कहानी को सुनते हैं। जय बोलिए अहोई माता की जय। तो सबसे पहले बहुत पुराने समय की बात है, दतिया नामक गांव में चंद्रभान सिंह नाम का एक सेठ रहता था। उसकी पत्नी बहुत धर्मात्मा वह रूपवती और पतिव्रता थी। उसके कई संतानें हुई पर सभी की मृत्यु हो गई, जिससे दोनों पति पत्नी बहुत अधिक दुखी रहा करते थे। सोचा करते थे कि हमारे मरने के बाद धन दौलत का कोई अधिकारी होगा कि नहीं होगा। एक दिन सबको त्याग कर बद्रीनाथ जहाँ पहुँचे, वहाँ पर एक पानी के कुंड भरा हुआ था, उसमें दोनों ने डूबकर मरने का विचार किया। जब दोनों एक साथ डूबने जा रहे थे तभी आकाशवाणी हुई, तुम लोग अपने प्राण मत त्यागो, यह सब पूर्व जन्म के पापों के कारण ही हुआ है। हे महाजन, तुम अपनी पत्नी से कार्तिक कृष्ण पक्ष की अहोई अष्टमी का व्रत करवाओ, जिसके प्रभाव से अहोई माता प्रसन्न होकर तुम्हारे पास आएंगी। तब तुम उनसे अपने पुत्रों की दीर्घ आयु मांगना। व्रत के दिन राधा कुंड में रात्रि में स्नान करना। कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी को साहूकार की पत्नी ने अहोई माता का व्रत बड़ी श्रद्धा के साथ शुरू किया और दोनों ने राधा कुंड में स्नान किया। साहूकार जब स्नान करके वापस आ रहा था तभी रास्ते में रा, रास्ते में उन्हें अहोई माता ने दर्शन दिए। बोली, साहूकार, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, तुम मुझसे वर मांगो। तब साहूकार ने बोला, हे माता, मेरे बच्चे कम उम्र में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, अतः माँ बच्चों की दीर्घ आयु प्रदान करने का आशीर्वाद दें और अहोई माता के आशीर्वाद दे दिया। कुछ ही समय बाद साहूकार के यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ जो बड़ा ही निपुण, धर्मात्मा, प्रतापी हुआ। यदि किसी महिला को पुत्र हुआ हो और पुत्र का विवाह हुआ हो तो भी अहोई माता का व्रत करना चाहिए। ये दोस्तों पहली कथा है। अब हम दूसरी कथा सुन लेते हैं। एक नगर में साहूकार रहा करता था, उसके सात लड़के थे। एक दिन उसकी स्त्री खदान में मिट्टी खोदने के लिए गई। जो ही जाकर उसने वहां कुदाली मारी, त्यों ही सेही के बच्चे कुदाल की चोट से मृत्यु को प्राप्त हो गए। इसके बाद उसने कुदाल को स्याहू के खून से सना देखा तो सेही के बच्चे मर जाने का उसे बहुत ही दुख हुआ, पर वह विवश थी क्योंकि उसका यह काम था, उससे यह अनजाने में हो गया था। इसके बाद वह बिना मिट्टी लिए ही खेत करती हुई अपने घर आ गई। उधर जब सेही ने आकर देखा, अपने सभी बच्चों को मरा हुआ देखा तो वह बहुत विलाप करने लगी। ईश्वर से प्रार्थना की कि जिसने मेरे बच्चों को मारा है उसे भी इसी प्रकार कष्ट प्राप्त होना चाहिए। तत्पश्चात सेही के श्राप के कारण सेठानी के सातों लड़कों की एक ही साल के अंदर मृत्यु हो गई। इस प्रकार अपने बच्चों को असमय काल के मुंह में जाने पर सेठ सेठानी बहुत ही दुखी हुए। उन्होंने तीर्थ जाकर अपने प्राण गंवा देना ही उचित समझा। इसके बाद वे घर छोड़कर किसी तीर्थ की ओर चल दिए। खाने की ओर कोई ध्यान न देकर जब उनमें कोई भी शक्ति और साहस न रहा तब तक चलते ही रहे। जब वह पूर्णतया अशक्त हो गए तो अंततः मूर्छित हो गए। ऐसी दशा देखकर भगवान करुणा सागर ने उनको मृत्यु से बचने के लिए उनके पापों का अंत किया और इसी अवसर पर आकाशवाणी हुई, हे सेठ सेठानी, मिट्टी खोदते समय ध्यान न देकर सेही के बच्चों को मर जाने के कारण तुम्हें तुम्हारे बच्चों का जो दुख झेलना पड़ा, अब वह तुम अपने घर जाकर देखो, तुम्हें सभी बच्चे प्राप्त हो जाएंगे। अहोई माता का विधि विधान के साथ व्रत करो, इस करने से सभी बच्चों के कष्टों को कष्टों से मुक्ति मिलती है। भगवान की कृपा से तुम्हारी संतान भी पुनः प्राप्त हो जाएगी। तो इस प्रकार आकाशवाणी सुनकर सेठ सेठानी कुछ आशान्वित हुए और भगवती देवी का स्मरण करते हुए घर की ओर चले गए। इसके बाद श्रद्धा भक्ति से न केवल अहोई माता का व्रत करा, बल्कि गाय माता की सेवा भी आरंभ कर दी। जीवों पर दया भाव रखते हुए उन्होंने इस व्रत को करा और उनके सभी पुत्र, सातों पुत्र के साथ उनका घर पुत्र पौत्र सहित हरा भरा हो गया। वह अपने जीवन में सुखों को भोग कर स्वर्ग को चले गए। दोस्तों, अब अहोई माता की एक और कथा है जिसके अनुसार एक साहूकार था जिसके सात बेटे थे, सात बहुएं थीं, एक बेटी थी। दिवाली के पहले कार्तिक माह की अष्टमी को सातों बहुएं अपनी इकलौती ननद के साथ जंगल में मिट्टी खोद रही थीं। वहीं स्या स्याहू के स्याहू की मान थी। मिट्टी खोदते समय ननद के हाथ से सेई का बच्चा मर गया। स्याहू माता बोली, मैं तेरी कोख बांधूंगी। तब ननद ने ननद अपनी सातों भाभियों से बोली, तुम में से कोई मेरी बदले अपनी कोख बंधवा लो। तब भाभियों ने अपनी कोख बंधवाने से इनकार कर दिया, परंतु छोटी भाभी थोड़ी सोच में पड़ गई और उसने सोचा, यदि मैं कोख नहीं बंधवाऊंगी तो सासू जी नाराज़ हो जाएंगी। ऐसा विचार कर ननद के बदले भाभी ने अपनी कोख बंधवा ली। इसके बाद उसके जो भी लड़का होता सात दिन के अंदर मर जाता। एक दिन पंडित जी को बुलाकर पूछा, मे, सात मेरी सभी संतानें सातवें दिन क्यों मर जाती है? तब पंडित ने कहा, तुम स्याहू गाय की पूजा करो, सुराही गाय और स्याहू माता की भयाली है, वह तेरी कोख छोड़े तब तेरा बच्चा जिएगा। इससे इसके बाद बहू ने प्रातःकाल उठकर चुपचाप सुरही गाय के नीचे की सफाई कर जाती। माता गाय माता बोली कि आजकल कौन मेरी इतनी सेवा कर रहा है, आज मैं देखूंगी। गौ माता खूब सुबह ही जग गई। वह क्या देखती हैं कि साहूकार के बेटे की बहू उनके नीचे की सफाई कर रही है। गौ माता उससे बोली, मैं तेरी सेवा से प्रसन्न हूँ, तुझे जो भी वर चाहिए तू मुझे बोल। तब साहूकार की बहू बोली, स्याहू माता तुम्हारी भयाली है, उस उनसे मेरी कोख बांध रखी है, सो उनसे मेरी कोख खुलवा दो। गौ माता ने कहा, अच्छा। अब तो गौ माता समुद्र पार अपनी भयाली के पास उसको लेकर चली। रास्ते में कड़ी धूप थी, सो वे दोनों एक पेड़ के नीचे बैठ गई। थोड़ी देर में सांप आया और उसी पेड़ पर गरुड़ पंखनी का बच्चा था। सांप उसको डसने लगा। तब साहूकार की बहू ने सांप मारकर ढाल के नीचे दबा दिया, बच्चे को बचा लिया। थोड़ी देर में गरुड़ पंखनी आई, वहाँ खून पड़ा देखकर साहूकार की बहू को चोंच मारने लगी। तब साहूकारनी बोली, मैंने तेरे बच्चे को नहीं मारा, सांप तेरे बच्चे को डसने आया था, मैंने तेरे बच्चे की रक्षा करी है। यह सुनकर गरुड़ पंखनी बोली, मांग तू क्या मांगती है? वह बोली, सात समुंदर पार साहू माता रहती हैं, हमको उनके पास पहुंचा दो। तब गरुड़ पंखनी ने दोनों को अपनी पीठ पर बैठाकर साहू माता के पास पहुंचा दिया। साहू माता उन्हें देखकर बोली, आ बहन, बहुत दिनों बाद आई। फिर कहने लगी, बहन मैं तेरे सिर में बहुत जू पड़ गई हैं।
तब सुरही ने कहा, कहने पर साहूकार की बहू ने सिलाई से उनके पूरे जुए निकाल दिए। इस पर स्याहू माता बहुत ही प्रसन्न हुई, बोली तूने मेरे सिर में बहुत सलाई डाली है, इसलिए तेरे सात बेटे बहू होंगी। वह बोली मेरे तो एक भी बेटा नहीं है, सात बेटे कहाँ से होंगे। स्याहू माता बोली ने बोली कि वचन दिया है, वचन से फिरूं तो धोबी के कुंड का कंकरी हूँ। जब साहूकार की बहू बोली मेरी कोख तो तुम्हारे पास बंद पड़ी है। यह सुन स्याहू माता बोली तुझे तूने मुझे बहुत ठग लिया, मैं तेरी कोख खोलती तो नहीं, परंतु अब खोलनी पड़ेगी। जा, तेरे घर तुझे सात बेटे सात बहुएं मिलेंगी, तू जाकर उजमन करना और सातों अहोई बनाकर सात काड़ियों में डालना। वहाँ से लौटकर घर गई तो देखा उसके सात बेटे सात बहुएं थीं। वह बहुत खुश हुई। उसने सात अहोई बनाई, सातों का उजमन किया और सात कढ़ाई की। रात्रि के समय जेठानियाँ आपस में कहने लगी जल्दी जल्दी नहाकर पूजा कर लो, कहीं छोटी बच्चों को याद करके रोने न लगे। थोड़ी देर में बच्चों ने कहा कि चाची के घर जाकर देखाओ कि वहाँ सब ठीक ठाक है कि नहीं। बच्चों ने जाकर बताया कि चाची की चाची तो कुछ मार रही हैं, खूब उजमन हो रहा है। सुनते ही जेठानियाँ दौड़ी दौड़ी उनके घर आई और कहने लगी तेरी कोख कहाँ से छूट गई। वह बोली तुमने जो कोख बंधाई थी सो स्याहू माता की कृपा से उन्होंने मेरी कोख खोल दी है। स्याहू माता ने जिस प्रकार साहूकार की बहू की कोख खोली उस प्रकार सभी की कोख खोल के रखना। बोलिए साहू माता की जय। इस प्रकार अहोई अष्टमी का व्रत करते हैं और फिर ये अहोई माता के चरणों में डाल देते हैं, कथा सुनते हैं और उसके बाद ये करवा है इसे ले जाकर बाहर चांद जो तारे हैं तारों पर इस तरह से छिड़कते हुए रोली, हल्दी और चावल चढ़ाते हैं और दिया दिखाकर उनकी पूजा करते हैं और उन्हें अर्घ देते हैं इस तरह से करवे से। उसके बाद यदि आपकी जो भी संतान है आप उनके हाथ से आ, पानी छुलाकर पीते हैं और इस व्रत को खोलते हैं। तो दोस्तों ये संक्षिप्त में मैंने आपको पूरी अहोई अष्टमी की पूजा कैसे करनी है ये बता दिया है। जब आप पूजन कर लेंगे उसके बाद अहोई माता की आपको विधिवत इस तरह से आरती करनी है। आप यहाँ पे माँ लक्ष्मी जी की आरती भी कर सकती हैं, ओम जय लक्ष्मी माता इस तरह से करके। और जब आरती हो जाए आरती पे जल चढ़ा दीजिए और जल चढ़ाने के बाद आप इसका आरती ले लीजिए। इस दिन पर दोस्तों जो आपके बच्चे हैं, बच्चों को हल आ, ये कुमकुम का टीका ज़रूर लगाना चाहिए। उन्हें उनकी दीर्घ आयु के लिए जीवन में सभी कष्टों से मुक्ति हो जाए इसके लिए आशीर्वाद देना चाहिए। तो इस तरह से भक्ति भाव के साथ आपको ये विधि करनी चाहिए। दोस्तों ये नियमित अहोई माता के पूजन की विधि है। बहुत सारे लोगों के सवाल रहते हैं कि अहोई माता की जो पूजा है इसमें से कौन से सामान का क्या करना है दोस्तों। और जो प्रसाद के पुए हैं ये बच्चों को दे सकते हैं, पंडित वगैरह को दे सकते हैं, ये भी बच्चे आप खुद भी खा सकते हैं।
और ये जो पानी है बहुत सारी जगह इस पानी को दिवाली तक संभाल के रखा जाता है। दिवाली की रात में इसी पानी से आँख धोई जाती है और दिवाली पे जो काजल बनाते हैं वो लगाया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से विधि विधान के साथ आप पूजन करिए। रात के समय जब पूजन करेंगे तो अगले दिन ये सारा चौक आप हटाइए। रात में पर पूजा करने के बाद ये आप अपने सास को पैर छूकर दे सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों विधि विधान के साथ अहोई अष्टमी का पूजन करा जाता है। यदि अभी भी आपके कोई सवाल हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं दूसरा वीडियो बनाकर आपको उनका जवाब देने का कोशिश करूंगी। दोस्तों अगर आज का अहोई अष्टमी की पूजा का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, कमेंट करके मुझे बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। अगली बार फिर आपसे मिलूंगी। मेरे सभी वीडियो देखने के लिए आप कमेंट सेक्शन का पहला कमेंट ज़रूर देखिए और इसी तरह मेरे साथ जुड़े रहिए। नमस्ते दोस्तों।